अरे आप कहते हैं मोदी जी मैं भी चौकीदार मोदी जी के समर्थन में लोग कहते हैं मैं भी चौकीदार ये चौकीदार नहीं है ये देश के ठेकेदार हैं और ये देश के ठेकेदार कैसे हैं क्योंकि इस देश के लोगों का उनके भविश को ये ठेके पे कर देना चाहते ह ये जो अगनीपत्य योजना है इसकी मोटी मोटी बात आप समझ लीजिए मैं बड़े ध्यान से सारा प्रेस कॉन्फरेंस सुन रहा हूँ प्रेस कॉन्फरेंस में सरकार जिलेवी की तरह गोल गोल कर रही है हर चीज को सब कुछ बोल रही है सब फाइदा गिना रही है हो सकता है कि कोई भाजपा का मन्तरी ये भी आकर के कह दे कि अगनीपत्य योजना में सामिल होने के बाद आपका बाल नहीं गिडेगा जिस तरीके से उसके फाइदे गिनाये जा रहे हैं लेकिन असली बात नहीं बताया जा रहा है एक सिंपल सवाल है सरकार को इस बात का जवाब देश के नौजवानों को देना चाहिए क्या सिंपल सवाल है कि जो भरतियां हो रही थी वो भरती होगी की नहीं होगी सवाल नमबर एक सिंपल बात है पहले आर्मी में हर साल 75,000 कम से कम लोग बहाल होते थे बाद में बीजेपी ने इसको घटा करके 50,000 कर दिया और पिछले दो साल में अब तीसरा साल है 50,000 लोगों को भी की भी भरती नहीं की गई बहाना क्या दिया गया बहाना दिया गया कि कोरोना था इसलिए भरती नहीं किये हाई मोदी जी कोरोना था तो चुनाव लर लिये बंगाल में जाकर के दीदी ओ दीदी कर लिये सब जगा चुना हो गया उत्तर प्रदेश का चुना हो गया बुल्डोजर बाबा आगे लेकिन आर्मी की भरती नहीं हुई ये बैमानी है कि नहीं है रोजगार देने में कोडोना है अचुनाव लरने में कोडोना नहीं है और अगर आप बैकलोग को देखेंगे पचास हजार को अगर मालने तब भी देड़ लाख बहाली होनी चाहिए थी देर लाख ये बहाली नहीं कर रहे हैं देर लाख बहाली ये करेंगे कि नहीं करेंगे इसको ये नहीं बता रहे हैं उपर से एक नया योजना ले करके आ गए हैं तो एक छोटा सा कहानी हमको याद आ रहा है बच्चा बहुत जोर जोर से रो रहा था कहां मम्मी दूद पिला दो दूद पिला दो मम्मी उसको उठा करके अलमीरा पे बिठा दी बच्चा मम्मी को यह नहीं कहता है कि मम्मी दूद पिला दो बच्चा चिला चिला करके कह रहा है कि मम्मी अलमीरा से नीचे उतार दो नीचे उतार दो लोग मांग रहे थे हर साल दो करोर नौकरी इन पत्के क्या फाइदें हैं अरे सिंपल सी बात है बिहार में कहावत है नहाया हुआ सरीर और खाया हुआ सरीर नहीं छुपता है जो चीज अच्छी होती है उसका फाइदा बताने का जरूरत नहीं होता है जो चीज में कोई खराबी होती है उसका खराबी छुपा करके आपके अच्छा एब पेट रह दोपेखने के लिए भाता होगा, तो ऊसलिए समान का सब अच्छा अच्छा ही बताता होगा। बीच में है जावेद अख्तर ने लिखा है इस एक हमारी एक और उनकी मुल्क में है आवाजे दो दो आवाज है एक वो आवाज है जो इस देश को बेचना चाहता है वो देश के सरकार में बैठे हुए है एक वो आवाज है जो देश को बचाना चाहता है वो सरकों पे ख़ला वो जंतर मंतर पे बैठा हुआ है वो सत्यागरह कर रहा है और यह सत्यागरह हम इसलिए कर रहे हैं कि सरकार के जूट को हम समझ रहे हैं जूट क्या है जूट है कि यह लोग पर्मानेंट बहाली को बंद करने जा रहे हैं पर्मानेंट बहालियां नहीं होगी अगर यह पर्मा तो सिर्फ उसका फाइदा ही फाइदा बताया जाता है जब भी देश की कोई सार्वजनिक संपत्ति बेची जाती है तो उसका फाइदा ही फाइदा बताया जाता है लेकिन इस बात को याद रखिएगा कि देश में अगर सारी सार्वजनिक संपत्तियों को बेच दिया गया त तो क्या करेंगे जोतिरादित सिंधिया समझना है कि नहीं समझना है आप हमको बताइए कि सरकारी रेलवे नहीं होना चाहिए सरकारी प्येसनल नहीं होना चाहिए इनके हिसाब से सेना में नियमित नौकरी नहीं होनी चाहिए जब सब कुछ सरकारी नहीं होना चाहिए तो सरक मुझे का मतलब होता है देश की राष्त्रेय सेना देश का मतलब होता है देश के लोगों का सम्मान इसलिए मैं आप तमाम लोगों से यागरह करने के लिए आया हूं Congress party की लगाई सिर्फ अपने North ako बचाने की लड़ाई protections की लगाई कि देश को बचाने की लड़ाई है, वो देश जिस देश को गांधी ने बनाया है, जिस देश को नहरू मौलाना अबुल कलाम आजाद ने बनाया है, उस देश को बचाने की लड़ाई है. इसके साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो फिर्पया कर ले और वीडियो अच्छा लगने पर लाइक और सेर जरूर करे